आज हम बनाएंगे ढाबा स्टाईल सेव टमाटर की सब्जी। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है मोटा वाला सेव, आप चाहें तो नॉर्मल वाला सेव भी ले सकते हैं। सबसे पहले हम टमाटर को पीस लेंगे। मैंने यहाँ पर एक कप टमाटर लिया है, इसको हम पीस लेंगे। हमने यहाँ पर टमाटर की प्यूरी तैयार कर ली है। अब हम सब्जी बनाते हैं। सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कढ़ाई गर्म रखी थी जिसमें मैंने तीन से चार चम्मच तेल लिया है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच राई डालेंगे, एक छोटा चम्मच जीरा और वन फोर्थ टी एस पी हींग। अब मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। अब हम इसको थोड़ा सोते कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप बारीक कटा प्याज और दो हरी मिर्च बारीक कटी। इनको हम एक से दो मिनट पकाएंगे लगातार चलाते हुए। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर प्यूरी जो हमने तैयार की थी। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले, एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगातार चलाते हुए ग्रेवी तैयार करेंगे हम। लाल मिर्च पाउडर और नमक आप आपकी टेस्ट के अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा ले सकते हैं। अच्छे से मसाला भुन गया है, आप देख सकते हैं कि तेल ऊपर दिखने लगा है। अब इस स्टेज पे आके हम इसमें दही डालेंगे। मैंने यहाँ गाढ़ा एक कप दही लिया है जिसको अच्छे से फेंट लिया है। अब हम आधा आधा करते हुए दही डालेंगे। दही डालने से पहले हम गैस का फ्लेम कम कर लेंगे। आधा दही डालेंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। लगातार चलाते हुए पकाना है हमको दही डालने के बाद। इस तरीके से लगातार चलाते जाना है। अब हम बाकी का आधा दही भी डालेंगे इसमें और इसको लगातार चलाते जाएंगे। जैसे जैसे ग्रेवी अच्छे से तैयार होती जाएगी वैसे वैसे तेल छोड़ने लगेगी। देखिए इसमें ऊपर से तेल दिखने लगा है। हमारी ग्रेवी एकदम परफेक्ट तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ कप पानी डाला है ग्रेवी में। इसमें ज़्यादा पानी नहीं पड़ता। थोड़ा सा पानी इसमें हम और डालेंगे और हाई फ्लेम पे दो उबाल आने देंगे। इसमें अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम गैस का फ्लेम कम करेंगे और इसमें ये मोटा वाला नमकीन जो हमने लिया है वो इसमें डालेंगे।
नमकीन डालने के बाद हमको इसको ज़्यादा नहीं पकाना होता है। अब हम इसको सिर्फ एक मिनट के लिए कम आंच पे रहने देंगे। लास्ट में हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। हमारी सब्जी तैयार है। अब हम इसको सर्व करते हैं। आप ये झटपट बनने वाली सब्जी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा आपको कैसी लगी। Thanks for Watching.